Welcome to the online class students. आज हम ग्रामर का टॉपिक पढ़ने वाले हैं adjective formation by adding full and able. Full और जो Able, ये एफ यू एल और ए बी एल ई जो वर्ड है, इनका, इनको जोड़ के कैसे हम Adjectives बनाते हैं वो जानेंगे। तो इससे पहले हम जान लेते हैं Adjectives होते क्या हैं। Adjective जो शब्द होते हैं वो क्या होते हैं, उनको विशेषण बोला जाता है। सीधा सीधा इनका मतलब क्या है, विशेषण, ठीक है, विशेषता बताने वाले शब्द। क्लियर है? विशेषण डिस्क्राइबिंग वर्ड्स, वर्णन करने वाले शब्द भी इन्हें बोलते हैं। विशेषण को किसी चीज का वर्णन करने के लिए प्रयोग किया जाता है, इसे इन्हें, इसलिए इन्हें वर्णन करने वाले शब्द भी बोलते हैं। अब ये क्या होते हैं, विशेषण उन्हें कहते हैं जो किसी संज्ञा की विशेषता बताते हैं या संज्ञा के बारे में अतिरिक्त सूचना देते हैं। ठीक है, ब्यूटीफुल, ब्यूटीफुल क्या है, एक विशेष विशेषण है। ठीक है, ये किसी चीज की विशेषता बता रहा है कि कोई चीज कैसी है, ब्यूटीफुल है। ठीक है, दिस फ्लावर इज ब्यूटीफुल, ये फूल सुंदर है, तो सुंदर क्या हुई, विशेषता हुई इस फूल की। ठीक है, ये किसी शब्द की, किसी चीज की जो है, किसी संज्ञा की, फूल क्या है, संज्ञा, फ्लावर इज नाउन, उसकी हमें ये विशेषता बता रहे हैं, यानी कि उसके Adjective है। ठीक है, अब हम ये देखेंगे कि Adjective कैसे बनाते हैं फुल और Able जोड़ के, ये चैप्टर इस बारे में है। ठीक है, तो सबसे पहले हमने क्या जाना, विशेषण उन्हें कहते हैं जो किसी संज्ञा की विशेषता या फिर बताते हैं या फिर संज्ञा के बारे में कोई अतिरिक्त सूचना देते हैं। ठीक है, अब हम यहाँ पर पे देखते हैं formation of adjective by adding full. Adjective बनाएंगे हम कौन सा शब्द जोड़ के, एफ यू एल जोड़ करके हम जो है फॉर्मेशन कर रहे हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला एग्जाम्पल है she is a careful girl. Care के साथ क्या जोड़ा, फुल जोड़ा। ठीक है, she is a beautiful lady, beauty के साथ जोड़ा फुल। ठीक है, ब्यूटीफुल। अब यहाँ क्या है, पहले वाले में और दूसरे वाले उदाहरण में जो है संज्ञा केयर और ब्यूटी है। ठीक है, संज्ञा क्या है, नाउन है हमारा केयर और ब्यूटी। ठीक है, अब हमारे पास है केयर और ब्यूटी। अब अब हमें क्या करना है, इस केयर और ब्यूटी के अंत में फुल जोड़ेंगे तो क्या हो जाएगा, हमें पता चल जाएगा कि जो है लड़की और लेडी कैसे है, लड़की केयरफुल है, लेडी ब्यूटीफुल है। ठीक है, केयर तथा ब्यूटी के अंत में फुल जोड़कर विशेषण बनाए गए हैं। है तो ये संज्ञा, पर संज्ञा के साथ हमने एफ यू एल लगा करके उसे विशेषण में कन्वर्ट कर दिया है। ठीक है, क्लियर है। She is a careful girl, she is a beautiful lady. अब दूसरे एग्जाम्पल में क्या किया हमने, आपने यहाँ देखा होगा ब्यूटीफुल की स्पेलिंग क्या है, B E A U T I F U L, पर यहाँ पे क्या है, B A U T Y, I तो है नहीं। ठीक है, तो ये जानते हैं क्या है। द्वितीय उदाहरण में ब्यूटी के अंतिम अक्षर वाई को आई में बदलकर फुट जोड़ा गया है। क्यों? वाई से समाप्त होने वाले नाउन्स आपको भी ऐसा ही करना पड़ता है। नाउन्स संज्ञा, या फिर nouns ending with Y are replaced with I plus F U L. अब जो भी जो नाउन है वो वाई से एंड हो रहा है, उसके अंदर क्या करेंगे हम, जैसे क्या था B E A U T I beauty, पहले तो हम ब्यूटी लिख रहे हैं यहाँ पर पे, ठीक है, ब्यूटी। अब इसको हमें अगर रिप्लेस करना है, विशेषण बनाना है, तो क्या करेंगे, B E A U T, इसको रिप्लेस करेंगे I plus F U L, plus F U L, ठीक है, क्लियर है ये एग्जाम्पल, ठीक है। हमने क्या देखा, जो भी नाउन जो है वाई से एंड होगा उसमें क्या करेंगे हम, आई से पहले तो वाई को आई में बदलेंगे और उसके बाद एफ यू एल जोड़ेंगे, ठीक है, क्लियर है ये। आगे बढ़ते हैं, Formation of adjective by adding able. पहले हमने क्या देखा था, full. अब हम क्या करेंगे, full को कर दिया हमने, अब हम Able जोड़ के कैसे जो है Adjective बनाते हैं ये देखेंगे। क्या Adjective कैसे बनाते हैं, Able के साथ, ए बी एल ई। अब यहाँ देखेंगे हमारे पास क्या शब्द है, he has a readable book. Book कैसी है, पढ़ी जा सकने वाली। अब यहाँ क्या है, रीड के साथ क्या जोड़ा गया है, रीड प्लस Able, तो वो क्या बन गई, रीडेबल। रीड जो है हमारे पास सिर्फ एक है ना, यहाँ पे क्या है, रीड करना क्या बोलते हैं, इसको क्रिया बोलते हैं, ठीक है, रीड करना क्रिया है, इसमें Able जोड़ दिया तो ये विशेषण बन गया। Remarkable book, it is a remarkable book. Remark, R E M A R K plus A B L E. अब यहाँ पे हमने क्या देखा, Able देखा कि कैसे Able जो है उसका प्रयोग करके किसी शब्द को हमने विशेषण में बदला है, ठीक है। अब यहाँ पर पे हम देखते हैं क्या है हमारे पास नोट यहाँ पे। प्रथम व द्वितीय उदाहरणों में क्रिया शब्दों क्रिया शब्दों को रीड तथा रिमार्क के अंत में Able जोड़ के विशेषण बनाया है। हमने हमने क्या देखा, रीड और रिमार्क क्या होता है, रिमार्क करना, किसी चीज की विशेषता बताना, इनके आगे हमने Able जोड़ के जो है विशेषण बनाया क्रिया के आगे। और हमने full के एग्जाम्पल में क्या देखा था, full में हमने देखा था कि नाउन के आगे जोड़ करके जो है बनाए गए हैं, ठीक है। तो हमने क्या देखा, full का इस्तेमाल देखा कि कैसे full एफ यू एल का प्रयोग करके जो है किसी भी नाउन को हम विशेषण में कन्वर्ट कर सकते हैं। फिर हमने देखा Able को किसी भी क्रिया के साथ जोड़ के कैसे हम कन्वर्ट कर सकते हैं विशेषण में, Adjective में। अब हमारे पास यहाँ पे क्या है, यहाँ पर पे हमारे पास एक्सरसाइज है, add full to each noun to make an adjective. अब इन सब के बाद Adjective बनाना है हमको, ठीक है, विशेषण बनाना है इन सब शब्दों को। तो कैसे बनाएंगे ये देखते हैं हम। सक्सेसफुल, तो इधर क्या वाई है, तो नहीं, ये सीधा सीधा full आ जाएगा। हेल्पफुल, ये भी सीधा सीधा आ जाएगा। यहाँ पे क्या हुआ, सक्सेस सेकेंड हो गया हेल्पफुल, थर्ड क्या है हमारे पास शब्द? ब्यूटी। अब हम देखेंगे ब्यूटी में क्या है, वाई का प्रयोग है, तो वाई हमने क्या देखा था किससे रिप्लेस होगा, आई से, और प्लस एफ यू एल हो जाएगा। यूजफुल, यूजफुल भी सीधा सा वर्ड है। नेक्स्ट है हमारे पास केयर, केयरफुल, इधर भी हमारे पास वाई नहीं है। फेथ, फेथ के साथ भी ऐसा ही होगा, इधर भी कोई वाई नहीं है तो इसके भी अंदर सीधा सीधा जो है एफ यू एल का प्रयोग करके जोड़ दिया जाएगा। कलर में भी यही होगा और पावर में भी यही होगा। ठीक है, तो हमने देखा वाई का जो प्रयोग है उसी पे सिर्फ जो है आई से उसको बदला जाता है, रिप्लेस किया जाता है। क्लियर है ये पॉइंट? नेक्स्ट चलते हैं हम, हमें क्या करना है, Able जोड़ करके जो है एक एक शब्द जो है उसको Adjective में बदलना है। ठीक है, विशेषण बनाना है Able जोड़ के। एग्रीएबल, बिलीवेबल, ठीक है, एडवाइजेबल, डिवाइडेबल, हेटेबल, डेकोरेटेबल, इंजरेबल एंड इनवाइटेबल। ठीक है, हमने क्या किया यहाँ पे full और Able का जो प्रयोग करके शब्दों को विशेषण में कन्वर्ट किया है। ठीक है, तो हमने क्या देखा था, एडजेक्टिव्स क्या होते हैं, यानी कि विशेषण जो है वे क्या होते हैं। तो क्या जाना था स्टूडेंट्स हमने यहाँ पर पे विशेषण के बारे में, हमने देखा था जो विशेषण होते हैं उन्हें क्या भी बोला जाता है, उन्हें वर्णन करने वाले जो शब्द है वो भी बोला जाता है, वर्णन करने वाले शब्द। ठीक है, अब इनका कार्य क्या होता है, ये किसी संज्ञा की विशेषता बताते हैं। ठीक है, विशेषता यानी कि स्पेशलिटी क्या है किसी चीज की वो बताते हैं, संज्ञा की विशेषता बताना या फिर अतिरिक्त सूचना देना जो है ये इनका कार्य है। अतिरिक्त सूचना किसके बारे में, उसी संज्ञा के बारे में जो है ये अतिरिक्त सूचना हमको देंगे। तो विशेषण क्या होते हैं, विशेषण वे वर्णन करने वाले शब्दों को कहा जाता है जो किसी संज्ञा के बारे में हमें बताते हैं। ठीक है, विशेषता बताते हैं या फिर उसकी जो है अतिरिक्त सूचना हमको देते हैं, उन्हें हम बोलते हैं एडजेक्टिव्स यानी कि विशेषण बोलते हैं। फिर हमने देखा था कि full का प्रयोग करके कैसे हमने यहाँ पर पे जो है शब्द बनाए थे। She is a careful girl, care क्या है, संज्ञा है, इसमें अगर हमने एफ यू एल जोड़ दिया तो ये बन गया विशेषण। ठीक है, अब नेक्स्ट था हमारे पास शब्द ब्यूटीफुल। अब ब्यूटीफुल में क्या चीज है, ब्यूटी के साथ full कैसे प्लस करेंगे, तो हमने रूल क्या देखा था? जो भी नाउन वाई से एंड हो रहा है, ये किससे एंड हो रहा है? वाई से एंड हो रहा है। इसे कैसे कन्वर्ट करेंगे हम? आई से रिप्लेस करके। B E A U T I F U L उसके बाद एफ़ यू एल का जो है एडिशन होगा, उसके बाद एफ़ यू एल जो है जोड़ा जाएगा। क्लियर है ये? इसके बाद हम क्या देख रहे थे? हम Able Able का जो प्रयोग करके है, हम उसको देख रहे थे। Able का प्रयोग करके कैसे जो है हम इसको किसी भी शब्द को बदल सकते हैं। सबसे पहला था हमारे पास he has a readable book read होता है हमारी वर्ब यानी कि क्रिया। अब इसको अगर हमें विशेषता में बदलना है, क्रिया को विशेषता में कैसे बदलेंगे? पढ़ना, ये तो क्रिया होती है। अब विशेषता कैसे बताएँगे ये उस बुक की? He has a readable book उसके पास एक पढ़ी जाने वाली बुक है। कैसी बुक है? पढ़ी जाने वाली है, उस बुक की विशेषता है। It is a remarkable book वो बहुत ही अच्छी बुक है, ठीक है? रिमार्क करना किसी चीज़ पर टिप्पणी या कमेंट देना होता है। रिमार्केबल का मतलब क्या होता है? बहुत ही ज़्यादा अच्छी, ठीक है? ये किया हमने रिमार्क प्लस Able किया है इसमें हमने ए बी एल ई ठीक है? ओके तो स्टूडेंट्स हमने क्या किया था? full और Able को जोड़ के जो है हमने बनाए थे यहाँ पर पे विशेषण, यानी कि विशेषता बताने वाले बुक्स जो है वर्ड्स। अब हम क्या करेंगे? Able और full के यूज़ से जो है हम फॉर्मेशन करेंगे टेन टेन वर्ड्स का, ठीक है? दैट्स ओके अब हमने क्या देखा? हम full में वाई का भी प्रयोग करेंगे, ऐसे शब्द जो वाई से एंड हो रहे हैं उनका भी हम रिप्लेस करेंगे, ठीक है? तो स्टूडेंट्स हमने क्या पढ़ा था? Adjective और किसी भी शब्द को Adjective में full और Able जोड़ के कैसे कन्वर्ट किया जाता है, कैसे बदला जाता है। Okay students, so I hope ये कॉन्सेप्ट क्लियर है। That's all for today, thank you and have a nice day.